Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history की सीरीज़ में लास्ट क्लास में हम लोगों ने देख रखा था 1918 तक की सारी घटनाएं हैं, जहां पे मेनली जो इवेंट हुए थे वो थी होम रूल मूवमेंट। और इस मूवमेंट में हम लोगों ने देखा था किस तरीके से एंड में जा कर के मूवमेंट अल्टीमेटली फेल हो जाता है और फेल होने के बाद अगेन सारी कमांड जो है वो गांधी जी में आ जाती है। फिर हम लोगों ने गांधी जी के बारे में पढ़ा था और गांधी जी के सत्याग्रह के बारे में बेसिकली पढ़ा था। कंटिन्यू करते हैं डिस्कशन को और हम लोग आज की क्लास में देखने वाले हैं Rowlatt act के बारे में, Jalliawala इंसिडेंट के बारे में, खिलाफत मूवमेंट के बारे में और फिर अल्टीमेटली नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में हम लोग देखेंगे। फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक हमारा है Rowlatt act के बारे में। Rowlatt act, इस एक्ट के बारे में ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी आप लोग इसके बारे में जानते होंगे। ये एक anarchical, the anarchical and revolutionary crime act था, रिवॉल्यूशनरी क्राइम एक्ट। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि किसी को भी शक पर गिरफ्तार किया जा सकता था, अरेस्ट किया जा सकता था, और वो भी arrest without bail, arrest without bail का फंडा था यहाँ पर। तो अब ये एक तरीके का एनार्कियल था क्योंकि अब शक, शक का मतलब शक, शक एक वेरी सब्जेक्टिव थिंग, शक जो है वो बहुत ही सब्जेक्टिव होता है। केवल आदमी को शक के आधार पर अगर गिरफ्तार किया जाना शुरू हो गया तो ये एक अपने आप में एक तरीके से कह लीजिए कि ये एनार्कियल था जहां पर किसी को भी गिरफ्तार किया जा सकता था। और ये बेसिकली टारगेट कर रहा था बड़े-बड़े जो बिग लीडर्स थे उन्हीं लोगों को। और बिग लीडर्स ने जब इस चीज़, इस Rowlatt act को देखा तो ऑब्वियस ही बात है कि उनका एक रिएक्शन रहेगा ही रहेगा, और इसलिए गांधी जी ने सत्याग्रह स्टार्ट कर दिया। गांधी जी ने सत्याग्रह अपना स्टार्ट कर दिया। गांधी जी सत्याग्रह स्टार्ट करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है वो ब्रिटिशर के लिए एक बोन कंटेंशन तो बनेगा ही बनेगा। तो इस वजह से इन्होंने, जो ब्रिटिशर थे उन्होंने गिरफ्तारी करना, अरेस्ट करना शुरू कर दिया। और अरेस्ट करने के नाम पर लगभग लगभग सारे नेता जो है अरेस्ट किए जा चुके थे। गांधी जी को अरेस्ट किया गया। कहाँ से किया गया गांधी जी को अरेस्ट? ये किया गया था पलवल से, पलवल हरियाणा से गिरफ्तार किया गया, सत्याग्रह कर रहे थे। इसके अलावा स्वामी श्रद्धानंद थे, दिस स्वामी श्रद्धानंद थे, इनको भी गिरफ्तार किया गया। स्वामी श्रद्धानंद को भी गिरफ्तार किया गया। और इन ये जो है वो आर्य समाजी थे, आर्य समाजिस्ट, तो इनको भी गिरफ्तार कर लिया गया था। इसके अलावा और कौन-कौन लोग थे जिनकी गिरफ्तारी हुई थी? तो जमना लाल बजाज थे, this is Jamna Lal Bajaj, इनकी गिरफ्तारी हुई थी। इसके अलावा हर्निमैन की हुई थी, हर्निमैन अगेन ये भी एक रिवॉल्यूशनरी ही थे। इसके अलावा शंकर लाल बैंकर की थी, शंकर लाल बैंकर, बैंकर इनका टाइटल था। द्वारका दास की हुई थी, द्वारका दास।
द्वारका दास, ये वही द्वारका दास हैं जो आगे जा कर के लंदन में चले जाएंगे और लंदन से फिर ये यूएसए चले जाएंगे। इंडिया लीग के भी ये, सॉरी इंडिया हाउस के भी ये मेंबर थे, इनके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है, ठीक है। तो ये सत्याग्रह किया जा रहा था हमारे गांधी जी के द्वारा और इस समय गांधी जी का ये कह सकते हैं कि नेशनल लेवल पर ये पहला प्रोग्राम था जहाँ पर इन्होंने सत्याग्रह को स्टार्ट किया था। और इसको देख करके जो एनी बेसेंट थी उन्होंने इन्हें एक मतलब पॉलिटिकल चाइल्डिश रिएक्शन कहा कि इन्होंने कहा कि यार ये चाइल्डिश रिएक्शन है, चाइल्डिश रिएक्शन है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा राजनीतिक बच्चा, किसको? गांधी जी को। किसने कहा? एनी बेसेंट ने कहा था। तो ये बेसिकली Rowlatt act के बारे में है। Rowlatt act को बेसिकली एक एनार्कियल एंड रिवॉल्यूशनरी क्राइम के नाम से भी जाना जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ था जिसको आपको ध्यान रखना था। बेसिकली यहाँ पर कुछ छोटे-छोटे यही फैक्ट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आगे बात करें तो अब आता है Jalliawala बाग। Jalliawala बाग, अब ये सारे जितने भी इंसिडेंट हैं वो 1919 के दौरान में ही हुए थे और कई बार इसको सीक्वेंस में लगाने को भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा। Jalliawala बाग में क्या होता है कि यहाँ पर डॉक्टर किचलू, डॉक्टर किचलू के गिरफ्तारी के लिए और सत्यपाल रहते हैं, सत्यपाल, इन दोनों लोगों की गिरफ्तारी के लिए यहाँ पर एक मीटिंग बुलाई जाती है। यहाँ पर एक मीटिंग रहती है। और मीटिंग इन द सेंस कि केवल और केवल जैसे पार्टी अपनी मीटिंग करती है ना, सबमिट करती है या फिर कह लीजिए कि परेड्स करती है, तो कुछ इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर हो रही थी। तीन दिन बाद, तीन दिन बाद थर्टीन अप्रैल के दिन ये मतलब बैसाखी का दिन होता है और इनफैक्ट आज भी बैसाखी वगैरह तो खैर मनाया ही जाता है, ये एक पर्व है, फेस्ट है। तो पंजाब में यहीं पर ये बैसाखी के लिए अल्टीमेटली क्या होती है, भीड़ इकट्ठा होती है Jalliawala बाग में। तो Jalliawala बाग, ठीक है, यहाँ पर जो है मेला लगता है, भीड़ इकट्ठी होती है। और ऑब्वियस सी बात है कि जो रिवॉल्यूशनरी होंगे कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एजेंडा कुछ ना कुछ आ ही जाएगा। तो यहाँ पर केवल चर्चाएं हो रही थी और बेसिकली ये फेस्ट था, लोग फेस्टिवल मनाने आए थे, छोटे बड़े बूढ़े बच्चे जवान सब लोग आए हुए थे। मौके का फ़ायदा उठा करके यहाँ का जो गवर्नर था उसका नाम था जनरल डायर, जनरल डायर, इसने फिर अल्टीमेटली यहाँ पर पुलिस फोर्स को बुला लिया और पुलिस फोर्स का जो पुलिस कमांडेंट था उसका नाम था ओ डायर, ओ डायर, ध्यान रखिएगा दोनों नाम, ठीक है, general Dyer and O Dyer. और अल्टीमेटली इसने क्या किया, बिना अनाउंसमेंट के फायरिंग करवानी शुरू कर दी। फायरिंग करवाने में ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे लोग मारे जाएंगे और अल्टीमेटली मारे भी जाते हैं। और इस तरीके की एक जो कहा जाता है कि मैसिव जो मैसेकर हुआ था जिसके कारण से बहुत सारे लोग मारे गए थे, बच्चे बड़े बूढ़े, मतलब इनफैक्ट ये कहा जाता है कि अगर आप कभी वहाँ पर जाएंगे तो वहाँ पर कई सारे फ़ोटोज़ वगैरह बने हैं। ऐसा कहा जाता है जो दीवारें थी उस पर लोग कूद कूद कर भागने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जैसे ही वो दीवार पर चढ़ने की कोशिश कर रहे थे उन्हें बुलेट लग जा रही थी और बुलेट लगने के बाद में अल्टीमेटली वो मर जा रहे थे।
तो एक बहुत ही डेड, अ, मतलब कह लीजिए बहुत ही पेनफुल अफेयर था, सुन करके भी जो है आपको एक बहुत ज़्यादा दुख होता है Jalliawala बाग के थ्रू, ठीक है। तो इस Jalliawala बाग से एक पूरे नेशन वाइड जो है एक लहर दौड़ पड़ी थी और अंग्रेज़ों के लिए जहाँ कहीं भी थोड़ी मोड़ी काइंडनेस रही होगी तो वो भी अब हेट में बदल गई थी। तो हेटफुल अफेयर ये था भी, और इस कारण से अब रिटर्निंग ऑफ द टाइटल्स होना शुरू हो गया, रिटर्निंग ऑफ टाइटल्स। तो जितने भी लोग थे बड़े-बड़े जो लोग, जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर हो गए, रविन्द्रनाथ टैगोर हो गए, इन्होंने भी अपनी जो है नाइटहुड की जो टाइटल थी वो वापस कर दी। तो नाइटहुड एंड सर की उपाधि जो है, सर की जो टाइटल थी इसको वापस कर दिया। हालांकि थोड़ी अफवाहें हैं, ऐसा कहा जाता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर जो है अपनी टाइटल को दे नहीं रहे थे, वो वेस्टर्न आइडिया के थे और वो अपने टाइटल को, अ, रिटर्न नहीं कर रहे थे, इसका विरोध नहीं कर रहे थे, लेकिन गांधी जी के समझाने पर बाकी लोगों के दबाव में इन्होंने ये कदम उठाया था। बट ऐसा देखिए है नहीं, क्योंकि आइडियाज़ वेस्टर्न होना वो अलग चीज़ होती है, और अगर आपके घर में कोई इंसिडेंट हो रहा है जो बहुत ही एक शेमफुल इंसिडेंट है तो ऑब्वियसली आप उसके अगेंस्ट में रहेंगे ही रहेंगे। इवन जिन्ना जो कि मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा काम किए थे, मुस्लिम लीग के लिए बहुत काम किए थे और even representation of the Muslim people के लिए बहुत काम किए थे, बट स्टिल एक समय ऐसा आया था जब वो कांग्रेस के साथ थे, क्योंकि उनके जो आइडियाज़ थे उसके अगर फेवर में कांग्रेस चल रही थी तो उनके साथ हो गए थे। तो ऐसा नहीं था कि he was a traitor और he was against Gandhi, he was against Nehru और he was against Indian national struggle. Indian national struggle तो आखिर में पाकिस्तान की भी नेशनल स्ट्रगल है ही। तो जिन्ना भी कहीं ना कहीं ऐसे थे कि वो इंडियन नेशनल स्ट्रगल में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट किए हैं। वो बात दूसरी कि हमारी हिस्ट्री उतना बेटर तरीके से दिखाती नहीं है, just because we have party, we have divided our country, but फिर भी जो चीज़ें हैं वो ऐसी ही हैं। इसके अलावा शंकर नायर हुआ कर, शंकर नायर थे, शंकर नायर, इन्होंने क्या किया था, जैसे शंकर नायर, इन्होंने क्या किया था, एग्जीक्यूटिव काउंसिल से रेजिग्नेशन दे दिया था। तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल से इन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया था, जो गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती थी उससे इन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया था। अब सीधी सी बात है, अगर इतना ह्यू एंड क्राई मचेगा तो ऑब्वियस सी बात है कोई ना कोई कमेटी बिठाई ही जाएगी। तो इसके लिए ब्रिटिशर पर जब दबाव पड़ा तो ब्रिटिशर ने क्या किया कि एक कमेटी बना दी जो कि इस Jalliawala बाग को इंक्वायर कर रही थी। कमेटी का नाम था, कमेटी का नाम again very very important, committee का नाम था Hunter committee. This is Hunter commission. Hunter commission बताइए और कहाँ आप लोगों ने सुना है? हंटर कमीशन देखिए दो चीज़ के लिए लगाई गई थी। एक लगाई गई थी जो एजुकेशन के लिए थी, एजुकेशन के लिए, एजुकेशन में इसने क्या किया था, प्राइमरी एजुकेशन को, प्राइमरी एजुकेशन को, अ, ध्यान दिया था, प्राइमरी एजुकेशन पर इसने अपनी रिकमेंडेशन दी थी। और दूसरी लगाई थी Jalliawala बाग के लिए। So this is Jallianwala Bagh, Jallianwala Bagh. अब देखिए इस कमीशन के ऑब्वियस सी बात है हेड कौन रहेंगे, हेड तो वही हंटर ही रहेंगे, कोई ना कोई एक, ठीक है, हंटर। लेकिन इसमें क्या है कि ब्रिटिश मेंबर के साथ ही साथ में इसमें इंडियन मेंबर्स भी थे, इसमें इंडियन मेंबर्स भी थे, और इंडियन मेंबर्स होने के कारण से ही ऑब्वियस सी बात है कि थोड़ी सी यहाँ पर चीज़ें जो होती हैं वो हमारे फेवर में आ सकती थीं। अगर देखा जाए इस कमेटी में कौन-कौन से लोग थे, तो इस कमेटी में जो लोग थे ब्रिटिशर के नाम पे वो थे टेस्किन, टेस्किन मतलब कि ये जस्टिस थे, जस्टिस टेस्किन हो गए, इसके अलावा राइस हो गए, इसके अलावा बोरो हो गए, बोरो हो गए, इसके अलावा स्मिथ हो गए, ठीक है। तो ये लोग थे जो ब्रिटिशर थे। इसके अलावा इंडियन नाम में अगर बात करें तो चमन लाल थे, this is Chaman Lal, ये इंडियन थे। सुल्तान अहमद थे, सुल्तान अहमद थे, ठीक है। और एक साहब थे जगत नारायण मुल्ला, तो this is one second, yes, Jagat Narayan Mulla, ठीक है, जगत नारायण मुल्ला, ये लोग थे बेसिकली। और ये जो है हंटर कमीशन में थे। अब हंटर कमीशन ने ऑब्वियस ही बात है, ऐसा तो है नहीं कि अगर बहुत ही प्राउडफुल मोमेंट था Jalliawala, हंटर कमीशन ने भी पाया था कि देखो ये जो है वो इंसिडेंट जो है गलत किया गया था और ये शेमफुल इंसिडेंट है, लेकिन यहाँ पर ये अनकंक्लूसिव निकला। यहाँ पर जो है इन्होंने अपने जो रिपोर्ट थी उसमें इनकंक्लूसिव दिखाया और ये कहा कि हम लोग इससे कुछ बता नहीं पा रहे हैं, कोई चीज़ आ नहीं पा रही है। लेकिन ये कहीं ना कहीं जो होती है वो शेमफुल इफेक्ट थी। लेकिन ब्रिटिशर जो है इससे खुश हो रहे थे और खुश होने में क्या किया कि जो डायर था, डायर को इन्होंने कई सारे टाइटल्स दे दिए थे। इंग्लैंड में जाने के बाद में कई सारे इनको टाइटल्स दिए गए थे। इनको जो है लॉयन ऑफ, लॉयन क्या in fact tiger of British empire बोला गया था, ठीक है, this is tiger of British empire. इसके अलावा कई सारे इसको आ, मतलब टाइटल के साथ साथ आ, पैसे भी दिए गए थे। 600 पाउंड जो है इसको एज अ गिफ्ट दिया गया था। गिफ्ट क्या मतलब कि ऑनर दिया गया था। इसके अलावा स्वॉर्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया था। तो कहीं ना कहीं ये दिख रहा था कि ये ब्रिटिशर जो है वो इससे काफ़ी ज़्यादा खुश थे, ब्रिटिशर कई सारी चीज़ें कर रहे थे। अल्टीमेटली इन डायर साहब ऑब्वियस ही बात है जिंदा तो रह नहीं पाएंगे, तो डायर साहब की आ, मतलब मर्डर कर दिया जाता है, उधम सिंह करते हैं। So this is Udham Singh. Udham Singh ने अल्टीमेटली डायर को लंदन में जा कर के मारा था। 1940 के दौरान में इन्हें शॉट मर्डर कर दिया गया था। तो ये काम किया गया था। बाकी एक मॉन्टेग्यू साहब थे, मॉन्टेग्यू, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि this is kind of revolutionary murder था, रिवॉल्यूशनरी मर्डर इन्होंने कहा था इसे, रिवॉल्यूशनरी मर्डर, ठीक है। अच्छा, इस हंटर कमीशन के अलावा, हंटर कमीशन यहाँ पर जो बनाई गई है, इसके अलावा जो हमारे इंडियन लोग थे इन्होंने भी अपनी एक कमीशन बनाई थी। तो हंटर के बैकग्राउंड में इंडियन कमेटी एक बनाई गई थी जिसको बोलते हैं मदन मोहन मालवीय कमेटी, मदन मोहन मालवीय कमेटी या कमीशन जो भी बोलना चाहे। इन्होंने इन्होंने भी इस पूरे के पूरे इंसिडेंट की इंक्वायरी की। और यहाँ पर कौन-कौन से लोग थे जो इसमें मेंबर थे, वो थे मोतीलाल नेहरू, इसके अलावा तेज बहादुर सप्रू हो गए, इसके अलावा गांधी जी थे, ठीक है, गांधी जी हो गए, इसके अलावा सी आर दास थे, ठीक है, सी आर दास थे, इसके अलावा तैयब जी थे, एक सेकेंड, यस, इसके अलावा तैयब जी थे, ठीक है, और एक और साहब थे जिनका नाम है जयकर। तो ये लोग थे जिन्होंने कहा, मदन मोहन मालवीय कमीशन में थे, और इन लोगों ने ऑब्वियस सी बात है इस पूरे एक्ट को शेमफुल कहा और उन्होंने कहा कि डायर को जो होती है वो उनके ऊपर में ट्रायल चलना चाहिए, और इस तरीके की जो है उन्होंने एक मैसिव मर्डर केस के नाम से इन्होंने निकाला था। तो यहाँ पर क्या है कि डायर को इन्होंने यहाँ पर गिल्टी माना था, तो ये गिल्टी माना था यहाँ पर, ठीक है। तो ये कमीशन थी। तो अल्टीमेटली ये थी हमारी जो Jalliawala बाग थी। अच्छा, Jalliawala बाग के बाद अल्टीमेटली क्या होता है कि यहाँ पर एक साहब रहते हैं जिनका नाम रहता है चमन लाल। चमन लाल, इन चमन लाल ने क्या किया था कि अपना एक डंडा फौज निकाला था, तो ठीक है, तो डंडा फौज निकाला था, एक नई आर्मी बनाई गई थी, एक ग्रुप बनाया गया था। और ये क्या करता था, डंडे के ही बदौलत, मतलब कि अगर कोई रोकने आता था तो डंडे से मार देते थे वाला सीन था। ये लोग क्या करते थे कि पोस्टर्स चिपकाते थे, पोस्टर्स जो है वो पेस्ट किया करते थे, और ये पोस्टर्स ऑब्वियसली जो होता है रिवॉल्यूशनरी पोस्टर्स हुआ करते थे, बताते थे कि क्या-क्या दिक्कतें हो रही हैं और क्या-क्या चीज़ें गलत हो रही हैं हमारे सोसाइटी में। तो Jalliawala बाग को लेकर के भी इन लोगों ने क्या है पोस्टर्स जो है वो पेस्ट किए थे। नेक्स्ट जो हमारी मूवमेंट आती है वो आती है खलीफेट मूवमेंट या फिर खिलाफत मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट। अब देखिए खिलाफत मूवमेंट क्या है। खिलाफत मूवमेंट के लिए आपको थोड़ा सा यहाँ पर हिस्ट्री, मतलब कि वर्ल्ड हिस्ट्री जानना पड़ेगा। वर्ल्ड हिस्ट्री में क्या होता है, वर्ल्ड हिस्ट्री यहाँ पर क्या होता है कि 1914 से वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाती है, world war one. World war one में क्या होता है, दो तरीके की कंट्रीज़ होती हैं, ठीक है। एक होती है जो एलाई कंट्री रहती हैं, एलाई कंट्री, और दूसरी रहती है जो एक्सिस कंट्री रहती हैं, ठीक है। एक मित्र राष्ट्र होते हैं और दूसरे होते हैं जिनको धुरी राष्ट्र बोला जाता है। तो एलाई कंट्रीज़ और एक्सिस कंट्रीज़ रहती हैं। अल्टीमेटली ये वॉर जो है 1919 तक चलती है, और 1919 तक चलने के बाद में जो ब्रिटेन है वो ब्रिटेन जो है वो अल्टीमेटली टर्की के अगेंस्ट में लड़ा था, और टर्की में थी ओटोमन एम्पायर, ओटोमन एम्पायर। और अल्टीमेटली अब इस ब्रिटेन के, ब्रिटेन के वॉर के कारण से ओटोमन एम्पायर का कोलैप्स होना था, कोलैप्स होना था। और ओटोमन एम्पायर के जो मतलब हेड होते थे उनको बुलाता था खलीफेट, खलीफेट या फिर हिंदी में इसी को बुलाया जाता है खलीफा। इवन जब मेडिवल हिस्ट्री आप लोग पढ़े होंगे तो वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि खलीफेट का जो पोस्ट होता था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता था, क्योंकि खलीफेट ही किसी को सुल्तान बनाते थे और ये बेसिकली रिलीजियस तौर पे किया जाता था। तो खलीफेट हुआ करते थे। तो खलीफेट का ऑब्वियस ही बात है कि यहाँ पर डिक्लाइन हो ही जाएगा, और इस डिक्लाइन होने का मतलब है कि religious sentiment, religious sentiment among the Muslim people.
और इस रिलीजियस सेंटिमेंट के कारण से ऑब्वियस सी बात है जो लोग हैं वो इकट्ठा हो ही जाएंगे। हालांकि ये जो ओटोमन एम्पायर थी इसके लिए इंडिया को अगर छोड़ दिया जाए तो किसी ने भी इसको लेकर के कोई बात नहीं कही थी, कोई क्रिटिसिज्म नहीं, कोई सपोर्ट नहीं। इनफैक्ट ईरान, इराक, यहाँ पर भी, ईरान, इराक, सीरिया, ये जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं यहाँ पर भी खैलिफेट को लेकर के कोई बातें नहीं की जा रही थी। डिक्लाइन हो रहा है, ठीक है, नो इश्यूज़, ये केस चल रहा था। लेकिन इंडिया में ही कुछ ज़्यादा ही इस चीज़ को हवा दी गई और हवा देने के पीछे कारण यही था क्योंकि हिंदू मुस्लिम यूनिटी अपनाना था, तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए ये काम किया गया। और यहाँ पर जो मुसलमान इस खैलिफेट के अगेंस्ट में जो गए थे उनको सपोर्ट प्रोवाइड किया गया। सपोर्ट प्रोवाइड करने में सबसे आगे जो थे वो थे हमारे गांधी जी। तो गांधी जी ने क्या किया, इस खैलिफेट सिस्टम को स्टार्ट किया और खैलिफेट और खैलिफेट को ही आगे जा कर के अल्टीमेटली जो है खलीफा यानी खिलाफत मूवमेंट के नाम से भी जाना जाता है। तो खिलाफत का मतलब कुछ नहीं होता है, खिलाफत का मतलब होता है बस खैलिफेट, खैलिफेट, इस तरह से ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो होता क्या है कि खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट किया जाता है। इस खिलाफत मूवमेंट को स्टार्ट करने में सबसे आगे जो रहते हैं वो रहते हैं अली ब्रदर्स। अली ब्रदर्स, इन्होंने ही इस मूवमेंट को स्टार्ट किया था। अली ब्रदर्स का मतलब क्या है, शौकत अली, शौकत अली और साथ में मोहम्मद अली। शौकत अली और मोहम्मद अली, इन लोगों ने जो है इस खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत की थी। खिलाफत मूवमेंट के सबसे पहले जो प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं वो बनाए जाते हैं फजलुल हक को। This is Fazlul हक को बनाया जाता है। और बाद में, बाद में जो सेकंड प्रेसिडेंट बनते हैं वो हमारे गांधी जी बन जाते हैं, महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी बन जाते हैं। हालांकि गांधी जी जो ये मौका परस्ती कर रहे थे, जो अपॉर्चुनिस्टिक व्यू देख रहे थे, जो कि ऑब्वियसली एक पॉजिटिव अप्रोच था, ऐसा नहीं है कि ये निगेटिव अप्रोच है और अपने, आ, अपने आप को साबित करने के लिए कुछ करना है। No, it was actually he was trying to again make the unity between Hindu and Muslim. लेकिन इस मौका परस्ती को, इस अपॉर्चुनिस्टिक नेचर को जो जिन्ना थे उन्होंने पहचान लिया और जिन्ना ने कहा कि गांधी जी इस तरीके का ये जो काम कर रहे हैं ये गांधी जी को नहीं करना चाहिए। तो गांधी जी को इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था, हिंदू मुस्लिम यूनिटी के नाम पर इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया था। और 17 अक्टूबर 1919 को खैलिफेट डे मनाया गया था। तो this is खिलाफत दिवस, खिलाफत डे ये सेलिब्रेट किया गया था। तो ये डेट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एनी how ये एग्जांपल आपके काम में आ ही जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाती है। अल्टीमेटली क्या होता है, अल्टीमेटली एट लास्ट होता यही है कि ब्रिटेन ने, ब्रिटेन क्या करती है कि जो खैलिफेट है यानी कि जो आपका ओटोमन एम्पायर है उसका डिसइंटीग्रेशन करा ही देती है।
ओटोमन एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन हो ही जाता है। और डिसइंटीग्रेशन होने के बाद में अब क्या कर सकते हैं, अब कुछ नहीं कर सकते हैं, तो बस सारा जितना आंदोलन था वो सब खत्म हो गया, ठंडा पड़ गया। तो खलीफेट मूवमेंट का भी अगर एंड रिजल्ट के बारे में बात करें तो एंड रिजल्ट यही था कि ये आगे जा करके कांग्रेस में मर्ज हो गया। कांग्रेस और जो खलीफेट या फिर खिलाफत मूवमेंट है, this is Khilafat movement जो है, ये आगे जा करके मर्ज हो गया था किसमें, इंडियन नेशनल स्ट्रगल में, इंडियन नेशनल स्ट्रगल में। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि ये लोग भी जो होता है ब्रिटिश के खिलाफ हो चुके हैं, चाहे वो, अ, इस्लाम के कारण से हो रहे हों या मुसलमानों के खिलाफ के कारण से हो रहे हों, लेकिन ये क्या है कि अल्टीमेटली आगे जा कर के इंडियन नेशनल स्ट्रगल में जुड़ गया, क्योंकि हेट जो है वो बहुत फैल गया था। अब देखिए इंसिडेंट कौन-कौन से हो रहे हैं। एक हुआ है जो Rowlatt act है, Rowlatt act के कारण से हिंदू मुसलमान दोनों ही बेचारे परेशान हैं। दूसरा हो गया Jalliawala, Jalliawala के कारण से अब जो है पूरा हिंदू समाज जो है वो इकट्ठा हो गया है। फिर आपका खिलाफत मूवमेंट हो गया है, इस खिलाफत मूवमेंट के कारण से मुसलमान जो है वो भी इकट्ठा हो गए हैं। बाकी छोटे-मोटे इश्यूज़ हर जगह के लोकल इश्यूज़ होते ही रहते हैं। किसानों के लिए पीजेंट मूवमेंट था, पीजेंट के कारण से भी इंडिगो वगैरह जो है उसके कारण से दबाव दिया जा रहा था। ट्राइबल मूवमेंट अलग से चल रही थी जिसके कारण से भी लोगों के ऊपर में दबाव था। मतलब एक तरीके से ये कह सकते हैं कि पूरा भारत जो है, यहाँ पर वुमेन भी थी हालांकि, पूरा भारत जो है कहीं ना कहीं अब वो अगेंस्ट ब्रिटिश हो गया था, अगेंस्ट ब्रिटिश। अभी तक क्या था कि हाई क्लास, लोअर क्लास और जितने भी क्लास थे वो सब अगेंस्ट नहीं हो रहे थे, लेकिन अब क्या है पूरा भारत अगेंस्ट हो गया था। अब पूरा भारत अगेंस्ट होना यही तो बल्कि गांधी जी चाहते थे, कांग्रेस चाहती थी। और जब पूरा भारत अलग हो जाएगा, मतलब एक साथ हो जाएगा, अगेंस्ट ब्रिटिश हो जाएगा, अब एक अगर मूवमेंट चलाया जाएगा तो अब ये काम करेगा बहुत अच्छा। और इसी मौके को देखते हुए 1920 में अल्टीमेटली कैलकाटा सेशन होता है, कैलकाटा सेशन होता है। और इस कैलकाटा सेशन का जो नेतृत्व करते हैं, प्रेसिडेंटशिप करते हैं, वो रहते हैं लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय ने यहाँ पर असहयोग, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के लिए अपना रिजोल्यूशन दिया था। उन्होंने कहा कि हमें ब्रिटिश के खिलाफ डायरेक्ट एक्शन लेना चाहिए, डायरेक्ट एक्शन लेना चाहिए और हमें नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ये चलाना चाहिए। फिर नागपुर सेशन होती है। नागपुर सेशन में क्या होता है कि अब सीन यहाँ पर ये हो जाता है, नागपुर सेशन में यहाँ पर चेरियार रहते हैं, चेरियार, इनका ये कहना होता है कि यार NCM तो हमें चलाना चाहिए, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाना चाहिए, लेकिन इसी कांग्रेस में एक ग्रुप रहता है वो ये कहता है कि देखो यार 1919 के दौरान में प्रोविंशियल इलेक्शन पर इंडियंस को कह दिया गया था कि चलो ठीक है तुम कर सकते हो, तो प्रोविंशियल इलेक्शन में हमें पार्टिसिपेट करना चाहिए।
और जबकि वहीं पर एक ग्रुप था वो ये कह रहा था कि नहीं प्योर बायकॉट करेंगे हम लोग, हर चीज़ का बायकॉट करेंगे। तो यहाँ से क्या हुआ कि कांग्रेस में वापस से एक दरार आ गई। कांग्रेस में एक तरफ लोग थे जो कह रहे थे कि हमें NCM तो करना है लेकिन इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट करना है, और वहीं दूसरी ओर थे जो कह रहे थे नहीं प्योर NCM, फुल NCM, ठीक है, तो this is pure NCM. और इस कारण से ऑब्वियस सी बात है कांग्रेस में फिर से डिवीज़न हो जाएगा, डिवीज़न जो है ऑब्वियस सी बात है होना ही था। अब यहाँ से क्या हुआ कि जो इलेक्शन वाले लोग थे वो अपना अलग राग अपना रहे थे और जो प्योर NCM वाले थे वो अलग थे, और इस कारण से कुछ लोग जो है कांग्रेस छोड़ने की बात कहने लगे। और वो कौन लोग थे? वो थे सी आर दास, सी आर दास, इसके अलावा मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, जिन्ना, जिन्ना हो गए, एनी बेसेंट हो गई, एनी बेसेंट हो गई, ठीक है, और मदन मोहन मालवीय हो गए। ये वो लोग थे जो बेसिकली इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते थे, इलेक्शन में आ, मतलब पार्टिसिपेट करना चाहते थे, इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहते थे। और इस कारण से अल्टीमेटली होता क्या है कि ये लोग आगे जा करके, आगे जा करके इलाहाबाद में, this is one second, Allahabad में जा करके इन्होंने अपनी एक पार्टी बना लेते हैं और पार्टी का नाम रहता है all India, all India Khilafat, all India Khilafat Congress committee. तो this is Congress committee, ये बना ली जाती है। कब बनाई जाती है? 1922 में बना ली जाती है। तो ये तरीका अपनाया जाता है। अब ये पूरा का पूरा जो सेशन चल रहा है, this session में आगे जा कर के ऑब्वियस सी बात है कांग्रेस की एक एनुअल समिट होने वाली है। तो कांग्रेस के एनुअल समिट में अब यहाँ पर अल्टीमेटली नया केस आता है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का, NCM का। तो this is non cooperation movement. अब ये क्या चीज़ है और कैसे हो रहा है? तो बैकग्राउंड तो हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पर देख रखा कि 1920 में जब पूरा भारत इकट्ठा हो रखा है तो कलकत्ता सेशन में लाला लाजपत राय ने NCM के लिए रेजोल्यूशन दिया था कि हमें जो है NCM करना चाहिए, ब्रिटेन को डायरेक्ट एक्शन, डायरेक्ट एक्शन इनके खिलाफ में लगाना चाहिए। और इस कारण से अल्टीमेटली कुछ लोग इकट्ठे भी हो गए थे। गांधी जी ने भी इनफैक्ट सपोर्ट किया था कि हाँ ठीक है हमें ऐसा करना चाहिए, लेकिन कुछ लोग थे जो इसके खिलाफ थे, जैसे चितरंजन दास हो गए, एनी बेसेंट हो गए, मदन मोहन मालवीय हो गया, जिन्ना हो गए। अल्टीमेटली फिर नागपुर का सेशन होता है। नागपुर के सेशन में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को कहा जाता है कि हमें करना चाहिए, और करने के कारण से फिर ये सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, जिन्ना और एनी बेसेंट ये लोग जो है वो अलग हो जाते हैं, क्योंकि इनको, इनको जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट करना रहता है। और लास्ट में फिर अल्टीमेटली एक और, एक और यहाँ पर जो है मीटिंग होती है और वो होती है Vijayawada session. Vijayawada session obvious सी बात है ये स्पेशल सेशन रहती है, और इस सेशन में अल्टीमेटली नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को पास कर दिया जाता है और कहा जाता है कि ठीक है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट अब शुरू कर दिया जाना चाहिए। तो विजयवाड़ा सेशन में अल्टीमेटली नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट यहाँ से शुरू होती है। इस मूवमेंट में क्या-क्या किया जाता है तो देखिए दो तरीके के काम किए जाने हैं।
दो तरीके के काम किए जाने हैं। एक काम किया जाना है कंस्ट्रक्टिव वर्क, तो this will be constructive work, और दूसरा होने वाला है, दूसरा होने वाला है डिस्ट्रक्टिव। डिस्ट्रक्टिव बोलिए या फिर, या फिर बोलिए कि अगेंस्ट, अगेंस्ट, ठीक है, अगेंस्ट वर्क। तो दो तरीके के बेसिकली काम किए गए कि एक तरफ जो है कंस्ट्रक्टिव काम किए जाएंगे और दूसरी तरफ जो है डिस्ट्रक्टिव काम किए जाएंगे। कंस्ट्रक्टिव कहने का मतलब ये हो गया कि नेशनल स्कूल एंड कॉलेजेस खोले जाएंगे, नेशनल स्कूल कॉलेज, इसके अलावा पंचायत खोली जाएंगी, so this will be panchayat, तो ये ओपन की जाएंगी। इसके अलावा हम एंड टू अनटचेबिलिटी करेंगे, अनटचेबिलिटी जो फैली हुई है उसको हम लोग जो है दूर करेंगे, एंड टू अनटचेबिलिटी। इसके अलावा हिंदू मुस्लिम यूनिटी पर काम किया जाएगा, हिंदू मुस्लिम यूनिटी पर काम किया जाएगा। और चौथा expansion of swadeshi, expansion of swadeshi, इन चार चीज़ों पर जो है वो कंस्ट्रक्टिव वर्क किए जाने के लिए अल्टीमेटली मांग हुई। डिस्ट्रक्टिव काम में क्या-क्या करना था? डिस्ट्रक्टिव काम में करना था return of titles, return of titles, title जो है वो वापस किए जाएंगे। इसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं या गवर्नमेंट में काम करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय, वो अपनी अपनी जो मतलब नौकरी है उसको रेजिग्नेशन दे देंगे, तो resignation to the government employees हो गया। इसके अलावा स्कूल कॉलेज में जितने भी लोग हैं वो स्कूल कॉलेज छोड़ देंगे, तो वही है school college student, student to resign again, ठीक है, यहाँ से भी ये लोग जो है छोड़ करके वापस आ जाएंगे। इसके अलावा और क्या करना होगा, रिजेक्शन करना होगा हमें, rejection to the foreign clothes, जितने भी फॉरेन क्लोथ्स वगैरह हैं उनको हमें, उनको हमें रिजेक्ट करना होगा, उसको हम लोग छोड़ेंगे, बायकॉट करेंगे basically. So this is boycott. तो ये कर दिया गया और ये कहा गया कि चलो ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, 1 अगस्त 1920 से ये NCM स्टार्ट करने की बात कही गई। लेकिन इस दिन एक बहुत ही दुखद घटना हो गई। दुखद घटना क्या हो गई कि यहाँ एक, एक अगस्त 1920 को ही जो हमारे बाल गंगाधर तिलक हैं इनकी डेथ हो जाती है। तो बाल गंगाधर तिलक की डेथ हो जाती है और अल्टीमेटली ये होता है कि अब क्या करना है। तो गांधी जी ने कहा कि हम लोग रोकेंगे नहीं, 1857 में हम लोगों ने डिले कर दिया था, इसी कारण से वहाँ पर प्रॉब्लम हो गई थी। हम लोग जो डेट यहाँ पर फिक्स की गई है उसी डेट पर सारी चीज़ें होंगी। हाँ, तिलक साहब के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक तिलक मेमोरियल बनाएंगे, तिलक मेमोरियल बनाएंगे और इस तिलक मेमोरियल के लिए 1 करोड़ रुपए इकट्ठा करने का टारगेट रखा गया और इस 1 करोड़ रुपए इकट्ठा करने के लिए 20 लाख पर्चे बांटे गए थे, मतलब कि वही, अ, एडवर्टाइजमेंट वगैरह। और अल्टीमेटली तिलक मेमोरियल को बनाए जाने के लिए बात कही गई थी कि हम लोग ये काम करेंगे। और इस तिलक मेमोरियल के लिए एक फंड का नाम दिया गया जिसका नाम दिया गया है तिला-, Tilak Swaraj fund. This is Tilak Swaraj कोष या फिर तिलक स्वराज फंड, ये नाम दिया गया था इस मेमोरियल का। तो ये काम किया गया और अल्टीमेटली 1 अगस्त 1920 को ही जो ये, अ, NCM है वो स्टार्ट किया गया। NCM स्टार्ट करने के कारण से सारे लोग जो है बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहे थे और अल्टीमेटली जो होता है ये कह रहे थे कि यार हमें जो होता है आज़ादी चाहिए। इवन NCM के लिए गांधी जी ने ये तक बोल रखा था, इतना ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक थे ये कि हम एक साल के अंदर अंदर में हम लोग आज़ादी ले लेंगे। स्वाद जो आप डोमिनियन स्टेटस या बाकी जितने भी, अ, ब-, चीज़ें बोल रहे हैं, होम रूल बोल रहे हैं, ये सब छोड़िए, हम लोग एक साल में आज़ादी ले लेंगे। इतना ज़्यादा लोगों को ऑप्टिमिस्टिक बना दिया गया था, इतना ज़्यादा जो है कह लीजिए कि लोगों के अंदर में एस्पिरेशंस डाल दिए गए थे। लोग भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहे थे कि हाँ यार हमें आज़ादी मिल जाएगी, हमें जो है इस तरीके के एक्सप्लॉयटेशन से छुटकारा मिल जाएगा। और सब लोग मिल करके आगे जो होता है आगे आए और अपनी तरफ से जो भी काम कर सकते थे वो किए गए। नेशनल कॉलेज स्कूल ये सब ओपन किए गए थे और इसके प्रिंसिपल बनाए गए थे सुभाष चंद्र बोस को। तो प्रिंसिपल बनाए गए थे सुभाष चंद्र बोस। पंचायत वगैरह काम करनी शुरू कर दी थी। जो कोर्ट जुडिशरी थी उसको बाइकआउट करके अल्टीमेटली लोग पंचायत की ओर में आ गए थे। इसके अलावा रिटर्निंग ऑफ द टाइटल्स हुआ और शुरुआत की गई थी गांधी जी से ही। गांधी जी ने अपने कई सारे टाइटल जो है वो रिटर्न किए गए, जैसे कि कैसर ए हिंद हो गया, कैसर ए हिंद इन्होंने अपना वापस किया। इसके अलावा एक बोअर, बोअर टाइटल था उसको भी वापस कर दिया गया। इसके अलावा एक जुलू युद्ध, जुलू वॉर को लेकर के टाइटल था उसको भी उन्होंने वापस कर दिया। इसके अलावा जो जमुना लाल बजाज हैं, जिनके बारे में ऊपर हम लोगों ने देखा, जमुना लाल बजाज थे, इन्होंने भी अपना नवाब बहादुर का, this is नवाब बहादुर, नवाब बहादुर का जो अपना टाइटल था इसको भी इन्होंने रिटर्न कर दिया। तो इस तरीके से रिटर्निंग ऑफ द टाइटल हो रहा था। हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए यहाँ पर भी अगेन मोमेंट किए गए और इनफैक्ट जो कट्टर लोग थे, एक तरफ कट्टर लोग कौन है, आर्य समाजी सबसे कट्टर होते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो स्वामी, स्वामी श्रद्धानंद है, this is स्वामी श्रद्धानंद जो कि आर्य समाजी ही थे, इनको दे दिया गया था जामा मस्जिद। जामा मस्जिद से इन्होंने क्या किया था, जामा मस्जिद से इन्होंने अपना स्पीच दिया। मतलब आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा जो होता है यूनिटी हो गई है। और वहीं डॉक्टर किचलू जिनको लेकर के अल्टीमेटली जो होता है, अम, दिस, अ, ज-, अ, Jalliawala बाग हुआ था, तो डॉक्टर किचलू को स्वर्ण मंदिर जो गोल्डन टेम्पल है वहाँ की चाबी दे दी गई थी, गोल्डन टेम्पल की चाबी दे दी गई। तो इस तरीके से क्या है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी यहाँ पर लेकर के आ गए थे। तो ये अपने आप में लोग जो है फॉरेन क्लोथ को जला रहे हैं, फेंक रहे हैं, और इस फेंकने वेंकने को लेकर के ऑब्वियस सी बात है हमारे रविन्द्रनाथ टैगोर तो कुछ ना कुछ बोलेंगे ही। तो रविन्द्रनाथ टैगोर हमारे बोलते हैं कि यार ये तुम लोग क्या कर रहे हो, तुम लोग रिसोर्स का जो है वो, अ, मिसयूज़ कर रहे हो, रिसोर्स को तुम ख़राब कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं रविन्द्रनाथ टैगोर जो है इस तरीके के जलाने, मतलब फॉरेन गुड्स के चलाने जलाने पर ये अगेंस्ट में थे। लेकिन खैर अल्टीमेटली इन्होंने भी NCM में पार्टिसिपेट किया था, इन्होंने भी कहा था कि हाँ ठीक है, this should be go और ये चीज़ें होनी चाहिए। तो ये काम किया गया था हमारे इस NCM के लिए। तो ये तरीके अपनाए जा रहे थे, ठीक है, ओके।
इसके अलावा स्कूल कॉलेज से लोग रिज़ाइन कर दिए थे, गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है रिज़ाइन कर दिए थे, और एक्सपेंशन ऑफ स्वदेशी हो रहा था, बहुत ही लार्ज स्केल पे हो रहा था। लोग बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे थे इस मोमेंट को लेकर के, और बहुत ही ज़्यादा इंथुजियास्टिक, हाई लेवल इंथुजियाज्म था, क्योंकि पहला ऐसा मोमेंट आया था जहां पर अंग्रेज परेशान होना शुरू हो गए थे। तो अंग्रेजों के परेशान होने के कारण से लोग जो होता है अब बड़े खुश हो रहे थे, और दिन ब दिन उनकी जो है एक नई एनर्जी आ रही थी, और इस एनर्जी के कारण से ऑब्वियस सी बात है लोग आगे बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले रहे थे। लेकिन अब यहाँ पर एक इंसिडेंट हो जाता है। इंसिडेंट होने में क्या होता है, इंसिडेंट होने में एक सेकेंड थोड़ा सा यहाँ पर कुछ ऊपर नीचे किया जाए ताकि जगह बनाई जाए। यस, एक इंसिडेंट हो जाता है, और इंसिडेंट होता है 1922 5 फरवरी। यहाँ पर एक जगह है गोरखपुर के पास में ही, गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में आती है, Chauri Chaura. This is Chauri Chaura. In fact आज भी जाएंगे तो वहाँ पर जो है एक वॉर मेमोरियल बना हुआ है, ठीक है। इनफैक्ट अभी कुछ सालों पहले तक तो वहाँ पर केवल ज़मीन थी, कुछ नहीं था, लेकिन हाँ रिसेंट में क्या है, चौरी चौरा को जो है वो चारों ओर बैरिकेडिंग वगैरह की गई है, मतलब एक अच्छा मेमोरियल वगैरह बनाया गया है। So you can again go there, अच्छा बनाया गया है, ठीक है। तो चौरा चौरी में क्या होता है कि यहाँ पर एक ग्रुप जा रहा होता है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा because this is very important, और लोग चौरा चौरी को बहुत ही ज़्यादा गलत तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि एक ग्रुप जा रहा होता है और मार्च करते हुए जाता है। तो मार्च करने में क्या होता है कि जो वहाँ की थाना रहती है, उस थाने के ब्रिटिश ऑफिसर जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब करते हैं, वहाँ की जो महिलाएं वगैरह रहती हैं उसको डिस्टर्ब करते हैं। इस कारण से पीछे एक ग्रुप आता है, वो पीछे जो ग्रुप आता है उनको ये पता चल जाता है, मिस इन्फॉर्मेशन हो जाती है कि आगे जो है, आगे वाले जो ग्रुप है उनको बहुत परेशान किया था। नीचे जो पीछे आ रहे थे ग्रुप वो बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं, और जब एग्रेसिव होते हैं तो आते हैं और वो कहते हैं कि यार ऐसा है, जो होगा देखा जाएगा, पहले आज इनको समझा करके ही जाएंगे। तो इनको जो समझा करके जाएंगे उस सेंस में इन्होंने क्या किया कि पूरे के पूरे थाने में आग लगा दी थी। आग लगाने में ऑब्वियस बात है पुलिस ऑफिसर्स वगैरह जो है वो मरेंगे तो मरेंगे ही, लेकिन अल्टीमेटली ये एक वायलेंट घटना हो गई थी। और इस वायलेंट घटना से हमारे जो गांधी जी थे, जो कभी अपने उसूलों के खिलाफ नहीं जाते थे, कल हम लोगों ने बात किया था ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, और अगर कहीं भी वायलेंस होगा तो क्या होगा, गाली खा जाएंगे लेकिन अपने उसूलों के खिलाफ, अपने प्रिंसिपल्स के खिलाफ नहीं जाएंगे। और वही चीज़ यहाँ पर भी होता है। गांधी जी को जब पता चलता है कि चौर, चौरी चौरा में इंसिडेंट हो गया है, तो गांधी जी ने क्या किया, तुरंत के तुरंत इस NCM को वापस ले लिया। और अल्टीमेटली 1922 में बारदोली कांग्रेस होती है, बारदोली में रहते हैं, बारदोली से इन्होंने अनाउंसमेंट कर दिया कि अब NCM जो है वो एंड हो गया है, NCM जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। और इस तरीके से बारदोली से इस NCM की एंड हो जाती है। NCM जब एंड होता है तो ऑब्वियस सी बात है कुछ लोग जो होता है इसके अगेंस्ट में आएंगे ही आएंगे। सुभाष चंद्र बोस हमारे जो बहुत ज़्यादा इंथुजियास्टिक थे, उन्होंने कहा ये मतलब क्या कर रहे हैं, कहीं से कुछ भी मतलब थोड़ी मोड़ी इंसिडेंट वगैरह हो जाती है जिसके कारण से आप इतने चले चलाए मोमेंट को आप जो है डिस्टर्ब कर दे रहे हैं। हमारे मोतीलाल नेहरू ने कहा था इसी तरीके से कि मतलब कहीं कुछ भी हो रहा होगा तो आप, उससे क्या फ़र्क पड़ना है। लाला लाजपत राय ने कहा था कि जो है केरल में अगर कोई चीज़ होगी, कन्याकुमारी में कोई चीज़ होगी तो उसके लिए पूरा इंडिया थोड़ी ना रिस्पॉन्सिबल होगा। डॉक्टर मुंजे भी इसी तरीके से थे, उन्होंने भी क्या है कि इसका बाइकआउट किया था, उन्होंने कहा कि क्रिटिसाइज़ किया, इन्हें क्या कर रहे हैं आप, तो ये चीज़ें हुई थी। लेकिन NCM जैसे ही थमता है, ब्रिटिश वापस से एक्शन में आती है और जितने भी लीडर रहते हैं सबको वापस से पकड़ करके जेल में डाल दिया जाता है। और इस तरीके से गांधी जी को भी जेल हो जाती है छः साल की, लेकिन अल्टीमेटली बीमार होने के कारण से 1924 में इनको वापस जेल से निकाल दिया था। तो 1922 से लेकर के 1924 तक ये भी जेल में रहते हैं। क्लियर हो गया। और इस तरीके से अल्टीमेटली NCM भी ख़त्म हो जाता है। तो ये थी NCM की पूरी कहानी। तो कभी भी कोई भी मोमेंट आप पढ़िए तो उसके बेसिक्स को पढ़िए और ये भी ज़रूर आपको जानना चाहिए कि आखिर में ख़त्म क्यों हो रहा है, एंड कैसे हो रहा है और एंड के बाद क्या हो रहा है। क्योंकि जनरली क्या होता है कि स्टूडेंट्स एस्पिरेंट्स क्या होते हैं कि सब पढ़ तो लेते हैं क्या हुआ कैसे हुआ, लेकिन एंड कैसे हुआ ये नहीं पढ़ते हैं। और upsc आजकल इसी पे टारगेट कर ले रही है कि जहाँ पर थोड़ी मोड़ी क्लैरिटी नहीं होती है उसी को पूछ दिया जाता है कि चलो भाई बताओ क्या हो रहा है। तो ये चीज़ थी, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए फिर फटाफट कंटेंट को हम लोग देख लेते हैं और फिर हम लोग सेशन का एंड करेंगे। नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में क्या हो रहा था कि अंग्रेज राज कर रहे थे लेकिन सहयोग से कर रहे थे, मतलब कि पीपल्स के पार्टिसिपेशन के कारण से कर रहे थे। और इस कारण से फर्स्ट अगस्त 1920 को इस मोमेंट की शुरुआत कही जाती है कि हम लोग करेंगे। स्पेशल सेशन चार सितंबर 1920 को कलकत्ता का रहता है, लाला लाजपत राय रहते हैं, गांधी जी इसमें पार्टिसिपेट किए रहते हैं, लेकिन चित्तरंजन दास जो है वो अपोज करते हैं। एनुअल सेशन होता है वी राघवाचारी के अंतर्गत और अल्टीमेटली NCM जो है वो पास कर दिया जाता है। 1920 नागपुर सेशन के बारे में बात करें तो NCM मूवमेंट जो है इंडोर्स किया जाता है। Attainment of Swaraj through peaceful and legitimate means, thus committing the extra constitutional mass struggle. Congress Working Committee of 15 member were set to lead the Congress and provincial war linguistic basis ward committees were also formed. किया क्या गया? किया यही गया कि boycott foreign goods, foreign good को हम लोग जो है बाइकआउट करेंगे, प्रमोट करेंगे एमएसएमई सेक्टर को। People started burning foreign goods. Gandhi ji बहुत अच्छा काम कर रहे थे, जबकि जो होता है टैगोर ने कहा कि वेस्टेज ऑफ रिसोर्स है, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। स्टूडेंट जो थे वो अपने स्कूल से जो होता है नाम कटवा लिए, फिर टीचर जो है वो बाहर आ गए थे, इंडियन स्कूल जो है ओपन किए गए थे, काशी विद्यापीठ, जामिया मिलिया स्कूल, ये सब इसी समय खोले गए हैं। इलेक्शन काउंसिल इलेक्शन बाइकआउट किए गए थे, लेकिन मद्रास को छोड़ करके बाकी सारे जो होते हैं वो इलेक्शन के पार्टिसिपेशन में थे। गांधी जी ने एश्योर किया कि एक साल में हम लोग इंडिपेंडेंस ले लेंगे, लेकिन खैर इंडिया एक साल हो गया था और जो लोग थे वो ऑब्वियस सी बात है कि फ्रस्ट्रेट हो गए थे, लेकिन ब्रिटिश ने अल्टीमेटली इन पर कब्जा कर लिया था और ये सारी चीज़ें कर ली गई थी। क्लियर हो गया क्या है।
NCM के बारे में अगर एनालिसिस देखी जाए तो क्या चीज़ है, the movement was not successful in achieving Swaraj, लेकिन ये मास मूवमेंट था where lakhs of Indian participated in open protest against the government through peaceful means. It reach nooks and corners of the country, मतलब कि गली गली तक पहुंच चुका था हर एक चीज़, मतलब इंडियन स्ट्रगल, स्ट्रगल की जो बातें हैं वो गली गली तक पहुंच चुकी थी। Indian merchant and mill owners enjoyed good profit during this period as a result of boycott of British goods. Khadi जो है वो प्रमोट किया गया। This movement was establish Gandhi ji as a leader of the masses. It drew many Muslim towards the movement. तो अब क्या हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी हो गई है। Although most Congress leader remained firmly behind Gandhi, the determined broke away. The Ali brothers would soon become fierce critics. तो आगे जाकर के अली ब्रदर्स जो है इसके खिलाफ भी हो गए थे, लेकिन अल्टीमेटली अब असहयोग आंदोलन के बारे में बात करें तो यहाँ पर सबका सपोर्ट इन्हें मिला हुआ है, सब लोग सपोर्ट में है, कोई अगेंस्ट में नहीं है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। इसके बाद से Chauri Chaura Incident हो जाता है, जहाँ पर पीपल जो होता है वो पीसफुली प्रोटेस्ट कर रहे थे, लेकिन कुछ लोग जो है वो पीछे से आ रहे थे और उनके ऊपर में असॉल्ट किया गया और अल्टीमेटली जो होता है बर्निंग ऑफ स्टेशन हो गया। गांधी जी बारदोली में थे और वहीं से इन्होंने इस मोमेंट को वापस ले लिया। तो Chauri Chaura UP police had allegedly beaten up the group of volunteers who were protesting against liquor sale. देखिए क्या है कि हर जगह पर आपको अलग-अलग चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि Chauri Chaura Incident जो है वो केवल और केवल जो होता है वो मेमोरियल है, मतलब कहीं पर कोई चीज़ लिखित साक्ष्य नहीं है, केवल जो लोग बताते हैं उन्हीं के बारे में मिलती हैं चीज़ें। तो कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं कि किसी ने महिलाओं को छेड़ा था, तो किसी ने बोला कि मार्च कर रहे थे तो उनको पीटा गया था, तो अलग-अलग बातें हैं। खैर देखिए कुछ भी हुआ उसे हमें क्या करना है, आपको मेन चीज़ है कि आपको पता होना चाहिए इंसिडेंट क्या हुआ था बस, ठीक है। गांधी जी ने अल्टीमेटली क्या होता है कि, अ, वापस कर दिया और ये कहा कि लोग जो है अभी नॉन वायलेंस को समझे नहीं है और लोग अभी तैयार नहीं हैं। 1922 में गांधी जी को जेल कर दी जाती है और इस समय जो जज रहते हैं उनका नाम रहता है ब्रूमफील्ड। तो ब्रूमफील्ड रहते हैं जज जो कि बेसिकली ये काम किए रहते हैं। महात्मा गांधी की कुछ बुक्स का नाम है जैसे कि लंदन गाइड हो गई, इंडियन फ्रेंचाइज हो गई, राइट टू हेल्थ हो गया, माई एक्सपीरियंस विद ट्रुथ हो गया, my early life, my childhood, Indian opinion, unto the last last, ठीक है, स्टोरी ऑफ सब। तो ये सारे कुछ हैं जिनको आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, और एग्जाम्पल्स आते रहते हैं, ओके। और उसके बाद से स्वराज पार्टी वगैरह बना दी गई थी। तो ये स्वराज पार्टी वगैरह और इसकी जो इलेक्शंस वगैरह हुई थी ये हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे स्वराज पार्टी के बारे में और स्वराज पार्टी ने इलेक्शन में कैसे पार्टिसिपेट किया था, और फिर अल्टीमेटली हम लोग आगे और भी जो भी छोटी-मोटी चीज़ें हैं उनको हम लोग देखेंगे, कंप्लीट करेंगे और फिर, अम, हमारी हिस्ट्री जो होती है वो नियर अबाउट 5 टू 6 वीडियोज़, अ, लगेंगे और अल्टीमेटली आपकी मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीट हो जाएगी। कोई डाउट रहेगा तो आप अपने डाउट को ईमेल या टेलीग्राम करके, अ, पूछ सकते हैं। दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उसको जा करके वहाँ पर चेकआउट कर लीजिए, अ, टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। और बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.